हालो माइट डियर स्टुडेंट्स माइसल किस और सेखावत टीम फिजिक्स एल्सी सीकर और आज हम सॉल करने जा रहे हैं डामेंड टेस्ट प्रस डेट है बाइस अपरिल दोजार देश और इसमें हम टॉपिक कवर कर रहे हैं तो रे आप्टिक्स ऑप्टिकल लॉजी गेट्स तो करें शुरू आइए पहला क्यूशन है किसी 200 वाट के लेंब का प्रतिविम आउतल दरपन की साहता से पन किसी सफेद पर्दे बना रहे हैं और उसका पनी उपरी आदा बाग है वो डग दिया तो इमेज पर क्या एफेक्ट होगा क्यूशन क्या है कि इ कौन के मीरर इप अपर हाफ अब दे मिरर इस कावर्ड तो प्रसुन आप समझें कि हमारे पास ही कोई एक आउतल दरपन है और यह कोई मालू हमारे पास एक लेंप है और इसकी अपन इमेज बना रहे हैं और फिर यह कहा जा रहा है कि हम लोग इसका जो उपरी आदा भाग है इसको अपने मालू कवर गड़ दिया या कोई हमने यहां पर एक बलेक पेपर या कोई सीट अपने अपलाई गड़ दी और यहां से जो लाइट जा रही थे उसको अपने स्टॉप कर दिया कैभ या इसको अपने हटा दिया रिमू गर दिया बलेक पेपर से इक और गड़ गर दिया तो हम यह जानते हैं कि किसी भी लाइट सोर्स के किसी एक पॉइंट की अगर हम को इमेज बनानी तो इस स्टार्ट होने वाल कम से कम रहे यूज करते हैं अब दो रेक कहीं से भी दो रेक कहीं से भी पास होकर की इमेज बना देगी पर जितनी इसके मालो इसके मालो यहां कहीं इमेज बनने वाली है तो उस इमेज को बनाने के लिए जो रेज यहां इस पूरे सोर्स से स्टार्ट होगे जो रेज यहां पर जो इसका पूरा परचर ह गाली है उसमें से इतना लाइट जो की इमेज male participate कर रहा था वह अब apple Bell's by इसका मतलब जो मनने वाली उसकी इंटेंसीटी कम हो जाएगीी कि मैं इस कंपलीट बनेगी कर उसके इंटेंसिटी जो है थे अखिधि यह चमक जो है छमके लापन है वह इसका मुण हो जाएगा गड़ जाएगा इमेज पूरी बनेगी तो प्राइटनेस ऑफ दा इमेज विल भी रेडियोस्ट है जी तो नेक्स्ट देखते हैं पर किस्ट नमर सेकेंड यह थिन रोड ऑफ लेंग 10 सेंटर ऑप करवेचर यह फोकस पॉइंट और फोकस लेंद इसके रहें हम लोगों को 30 सेंटेमीटर है इसका पोल है तो इसकी एफ कैसी बन गई नेगेटिव मैनस का 30 सेंटेमीटर है कि सीक डिस्टेंस डबल हो गया 60 सेंटेमीटर हुआ हमने इसकी अक्सिस के अलोंग एक सेंटेमीटर है कि अभी करा है इसको ऐसा रखना है जिसकी इसकि जो रियल इमेज फ़र कर दो गश्ट अजिस के न यहां मैं यहां इसको मलन ओबजेक्ट को जिसके लैंद कितनी है , नाथ 2nd है मालो इसकाटक बनेगी nightmare Islamic क्यों सब्सक्राइंक इसको बने इसका तह्यां हम इसको इसको बना गहीं है लैंधि से आये लेंधिया को इस निकाली है पहला सीर है वो तो कितना 60 cm है दूसरा जो end है वो यहां से कितनी distance पर है वो हमको पता करना है तो one का u1 कितना है 60 और इसका v1 भी कितना इसे one point है ना one यहां दो चीजे है four one और four two जो one है आप देखें one जो है उसका you कितना 60 और इसका वी भी कितना 60 है तो उसको तो solve करना नहीं है मैं रहा कौन सा second वाला उसमें उसका u कितना है तो यह देखो 60 plus sorry यह second वाला point इसमें 67 का करते है 10 को यहां कर दे माइनस तो यह distance कितनी यहां से हां तक ही 50 cm आ गई तो four two के लिए u two is equal to minus का 50 cm f हम लोगों मालूम है f थो था पहले से कितना minus का 30 cm अब हमको इसका v2 निकालना है v2 मिल जाएगा image के लें थे आप मिल जाएगी तो v2 के लिए formula कैसे लगाते है तो v equal to हम जानते है u into f upon u minus का f जो मेरे formula होता है उससे से पर इसको निकाल लेते हैं इसको 2 इसको 2 कर दूँ कोईशों नहीं है सब अब u two हमारे पास कितना है minus का 50 minus का 50 और into minus का ही कितना 30 upon u minus का 50 और minus into minus का 30 अब इसको उपन करते है solve तो बताइए minus into minus कितना plus minus का 50 है plus कितना हो थर्टी क्या रहा है यहाँ पर 20 20 रा गया यह प्लस हो गया तो value हमारे पास आए देको minus का 50 into minus plus हो गया तो इसको प्रिकर देए 150 150 upon minus का 20 तो यह हो गया minus का 75 cm minus का 75 यह distance आगी 75 cm अब देखो जो image बन रही है उसकी length पहले इस end के length 60 है यह कितनी आपकी 75 तो length of image कितनी 75 minus 60 यानी 15 cm इसका रही टांसर आपका हो जाएगा second एक conversion beam of light is incident on a convex mirror of focal length 30 cm in the absence of the mirror the beam would come अच्छा सबसे पहले दिखो कि convex mirror है यह मालों convex mirror और इस convex mirror पे हम लोग light को कर रहा है incident और इसकी focus length 30 cm एफ focus length कि मालों इसका c और इसका f तो यह हो गया f f कितना plus का 30 cm क्योंकि incident रही डिरेक्शन में है in the absence of the mirror the beam would converge at a distance of 10 cm converge तो जो ray आपने इसमें incident कर रहे है न वो कैसी converge in nature की है और वो कहां focus हो रही है अगर इस mirror नहीं होता तो उसकी distance कितनी 10 cm तो वो 10 cm actually क्या है वो virtual object की position है आभासी पर्तिवियम की आभासी जो वस्तु है उसको बता रहा है तो u कैसा plus का 10 cm यह हमको मिल गया बड़ाचा question है अब देखो कि u हमारे पास है a p हमारे पास discipline v निकाल लेते है v कितना होता वो u into f upon कितना u minus f बोली साब u हमारे पास कितना है plus का 10 और यह भी कितना 30 upon u 10 minus का 30 तो उप्रुवा कितना 300 upon minus का 20 तो इससे solve करेंगे तो जी यह हमारे पास value कितनी आए गई minus का 15 cm माइनस का 15 का मतलब है कि पोल जो है उससे इस side में यानि इस तरफ तो image यहाँ बन रही है अब यह mirror की सामने है तो ध्यान रखना जी जो mirror होते हैं जो इनकी reflective surface होती है जिस reflecting surface की तरफ जो image बनता है हो हमेंसा कैसा बनता है रियल और जो इसके पीछे बनते हो कैसे बनते हैं हमेंसा वार्च्वल image कैसा रियल image है अच्छा अधरपन के सामने mirror के सामने है तो 15 cm image कैसी बनेगी इसकी रियल बनेगी 15 cm in front of the mirror बिल्कुल यह आ रहा है तो इसका आंसर क्या होना चाहिए थर्डगा फॉर्ज कि बिल्कुल ठीक है बढ़ते हैं प्यारा कॉश्टन देगो अब इसमेना यहां आपन कैकि रियर डियाग्राम से इसको शो नहीं कर सकते हैं इसको आपको यह पूछा कि यहां पर इसका डैविशन कितना है तो अगर यह देविशन अपने निकाल तो इनीशिल डैरेक्शन किया है इसकी यह होई और यहां नॉर्मली इसका इमर्जेंट हो रहा है तो यह एंगल किदना है तो कैसे निकाल होगे देखो सब देरख है यह 30 है यह कितना है 90 कितना हाँ 60 कितना है 60 तो अगर यह इस तरह मूँ करती है तो उसकेस में यह एंगल कितना 30 दिवाला 30 वह था कुल कितना है 60 तो डैरेशन कितना हाँ 60 मैंस 30 यानि 30 डिगरी यहां जो डैरेशन आपका डेल्टा एकुल टू होगा 30 डिगरी कि नेक्स देखो जब भी कोई पैने एक कॉंपोजिट लाइट वेव पास थ्रू ए मीडियम अदर देन वेक्यूम दा स्पीड ओप तो जब भी कोई लाइट प्री स्पेस या कोई जो आपका नॉन डिस्पर्जिव मीडियम होता है उससे अगर मूँ गड़ता है तो इसकी स्पीड कॉंस्टेंट रहती है पर जैसे वह डिस्पर्जिव मीडियम में क्याते हैं पर इक से अंदर से मूँ गड़ती है तो आप जैसे मानते हैं ग्लास है केल साइट होते हैं वह कैसे डिस्पर्जिव मीडियम होते हैं फ्री स्पेस है आपका एर है उसको मानते हैं से केल साइट या किसी अधर माध्यम से मीडियम से त्रू करती है और संघ इसको फिर क्या होता है कि अलग अलग जो लेंड़ा होती है या फ्रिक्वैंसी होती ho89 इक ही मीडियम अलग यह किस नहीं का आप को चीज ने अब देखो 20 फ्रिक्वेंसी का स्कॉरल तो जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी उसकी पीड क्या होगी कम होगी अधिक फ्रिक्वेंशी वाला हायर फ्रिक्वेंशी का कम स्पिड से मोशन सों गरेगा हायर फ्रिक्वेंशी का n लोग की सेंटिमेटर और फार पॉइंट 40 सेंटिमेटर एन कम से कम तीस और अधिक से दिक चालिश तर देख सकता है दे डायोप्ट्रिक पावर फॉर दे करेक्टिव लेंस फॉर सिंग नियर ऑब्जेक्ट यह नियर ऑब्जेक्ट तो आप जानते हैं कि एक जो हैल्दी परसुन होता होता है उसके नियरि पॉइंट की वेली घ य्वाल 1 ला 30 सेंटिमेटर देखना चाहता कितना है जा सकता kinda कहाँ देखना चाहता इए या चाहता है तो यू जो इसका है यू चाहता है कि छक्ता है कहता है यू चाहता है अब यू चाहता है वी सकता है उसके अपने उसमें अब यह सेंट्यमीतर में है तो इसको रोलता है मीटर में गा दिकानी है यरप सब में कुछ करोगे तो डाइड पौर किसमें आएगी डायोॉटर को बोलाओस भर न पर कितना है V, V है 0.3, minus का 0.3, minus का 1 upon u, u हमारे पास कितना है? 0.25, आई तो इसको 1 by 4 भी कर सकती हो, या 0.25, 0.25 minus का, अब इसको चाहें, तो ये minus upon minus प्लस करदें, तो देखो तो माइनस का 1 upon 0.3 और प्लस का कितना 1 upon यह हो गया आपका 0.25 क्लियर अब इसको अपने सॉल करते हैं तो सॉल करेंगे तो LCM कितना हो गया इसका देखो 0.3 इंटू कितना 0.25 इसे डिवाड़ करने पर यह हमारे पास माइनस का 0.25 और प्लस का कितना हो गया 0.3 अब इसको सॉल किया जाए तो यह माइनस में कम है प्लस का कैसा ज़्यादा हो जाएगा तो value हमारे पास कितनी आ रही है वहाँ पर 0.05 0.05 0.3 से 0.25 पर माइनस करेंगे न तो यह upon यह है 0.3 इंटू कितना 0.25 इसको उड़ा दें यहां से 5 और यह 25 पास को उड़ा दें कितना फाइफ पास ती कितना हो गया 15 तो 1 अपोन 1.5 या 2 बटा 3 या 0.66 और प्लस का आया न तो 6 में आपका अंसर first हो जाएगा बिलकुल 0.67 डाट तो इसमें तो question ज़्यादा simple होता है अगर यह पूछता है कि वुगेंद्ध कंवलन्स फार उप्व्शेकल तो फ़ार में देख सकता करता कहां तदेग चाहता कहां तक चालिस कई हो देखना चाहता का तबिन्फैनाइट कुडे उसकेश में यू चाहता है इन वानिट वह सकता है उसकों पन क्या लेंगे 40 cm में लेना है तो इस तरह से आप बाढ़ सकते हैं Next देखो हमें क्युश्ण दरेका देखे हैं focal length of the objective and the eye piece of a compound microscope are 1 cm and 5 cm respectively an object is placed at a distance of 1.1 cm from the objective if the image is formed at the least distance of the distinct vision the magnifying power is साब तेखने की नियुंतम दूरी भी मिस बन रही है तो आपको पूछ है कि इसका magnification कितना होगा clear तो इसमें यह compound microscope है यह objective lens है आपका eye piece lens है यह तो just एक simple microscope की तरह से भीव करता है और इसलिए इसकी जो magnifying power होती है वो just near point के लिए कितनी है 1 plus d upon fe दोनुं combination के form में है तो complete का magnification होता है कितना है M equal to दोनुं का total यह M not into कौन सा M E M not कितना है है साब पूरा लिखे माइनस का V not upon कितना U not into 1 plus कितना d by fe 1 plus d by fe आप क्योशन कैसे करोगे D को हम क्या लिखे 25 cm F हमको दरखी F E कितने हैं साब F E 5 cm 5 cm 25 अपकों 5 कितना है होगा 5 plus 1 यह total कितना होगा 6 6 आ गया कितना होगा 6 अब रहा क्या कि यह आपको find करना है यह हमको find करना है क्योंकि हमने object रखा कहां पर है object is placed at a distance 1.1 cm अब इसका magnification चाहिए तो अलग से निकाल लो objective lens का तो इसको अपन कैसे करते हैं देखो यह 1.1 cm तो अपने रखा इसका distance और F देरक कि हम लोगों किसकी 1 cm तो इसका अपन M नोट प्लस निकाल लो देखो तो M का formula होता क्या है हमारे पास है कि इसमें F और U है तो F अपन F माइनस का U magnification lens के लिए प्लस तो देखो F हमारे पास कितनी है 1 cm और F ये 1 U माइनस का 1.1 तो यहां से value हमारे पास आ जाती है 1 अपन माइनस का 0.1 10 हो गई 10 10 इंटो 6 कितना हुआ 60 तो 7 का अंसर आपका 1 ठीक है अच्छा यह जो इसमेंन कि अब्जरवर लोक्स अड़े डिसे अड़े ट्री ओ 550 मेटरस वाई अड़े टेलिसकोप आप मैंडिफाइंग पावर 10 यह टैलिसकोप का मीरी क्या होता है वह दूर की बड़ी वस्टू है उसको मैगनिफाइंग जो पावर है उसकी सहाता से यह करता है 10 इंटायमस माझनो सका मैगनिफाइंग पावर कितना दा दूर्श दे रखा है तो वो टैयम टैयमस खोगाथ का इमीज़ उसको हमारे पास बनाता है जो कितनी जितना certainly game होता उतनी गुणा हमारे पास इमेज को बना जैता है तो टैन टैम्स एमेज को बना ज्यतर अतरों भी और को कि सुस्क्ला के चैन्फटी नॉमिकल टैलिसकोप हैज उपजीक्टी हमारे पास यान जब फाइनल इवेज कहां बनता है इंफिनिटी पे और उसकेस का मैगनिफियाइंट पावर कितना होता है वह हम लोग जानते हैं कितना होता है माइनस का F0 अपॉन F0 तो कितना है 200 cm और यह कितना है 4 तो 50 कि आसपास 50 आसपास किया यह इसका वेल्यो बन जाएगा अच्छा फिर यह कह रहा है कि इन यंग्स डबल स्ट एक्सपरिमेंट 12 फिरिंजेश आर अब्ज़र्ट तु दे फॉर्म इन इस सटें सेगमेंट अफ दे स्क्रीन वेल लाइट ऑफ लेवलेंद 600 नेड़ो मीटर इस यूज़र्ट आप लाइट इस चैंस तो 400 नेड़ो मीट है यह हमारे पास एक सिंगल स्लेट है और यहां पर इसका बनता है इंट्रफेरेंस बनता है है तो यह कह रहा है साब कि पहले हमने लाइट को यूज़ किया है कौन से को 600 नेड़ो मेंटर को और उससे किसी इस पर्ट में जो बन रही है तो यह इस यह कहते हैं बीटा इस नमबर ओफ रिंज़ेश है वह बीटा होता है फिरिंज वीट्थ किसी फिक्स पाई पर अगर वाई के फिक्स हो तो यह को एक इसका वंत्वा कॉंस्टेंट तो अपन ऐसे कह सकते हैं कि एंडेस इंटु इडि इतो इडिलेफ इंट रहे डिपंडेंड करता है इस को एं इंटूलेंड इपल्ट कांशनुट कर सकते हो तो यह हो गया एंडेस एकोड़ादेस इस इपल् guys और अटेज इंटो लैंड़ा तो टोटल कितनी 18 जिसमें आजाएगी तो दस कांसर आपका हो जाएगा सेकेंड बढ़ते आगे आजाएगो यहां है वाट हैपनस तो यह आपका स्क्रीन है पास में इसकी और बनती है तो यह जो डार्क फ्रिंज और जो आपकी ब्राइट प्रिंज होती है दोनों अगर सेम विड़ते हैं तो हम जानते हैं यहाँ पर चाह्म क्लियर इंट्रिंड रह.. जिसमें ड़ की इंत्र को कर लें और फ्रिक्वेंस बदाव बदल गई तो इंट्रिंड होगा तो इसा मना जाता है कि हम लोग यहां अब्सोर्ब कर रहा है फ्रिक्वेंसिया आपकी कॉंस्टेंट है पर जैसे इसको अपन रिडूस कर देंगे अब दो सोर्स होगे आई बन का और आई टू का आई बन आई टू के और इसकी इसकी इंटेंसिटी कम और चुकिए यह तो उतनी है ऐसे में जो अब यह ब्राइट इसकी इंटेंसिटी आपकी डिक्रीज हो जाएगी पर अब यहां डार्क फ्रिंज पे लाइट पहुंचेगी इसकी इंटेंसिटी बढ़ जाएगी वो जीरो नहीं होगी तो अब डार्क की तो फ्रिक्वेंस डार्क की इंटेंसिटी इंग्रीज होगी और ब्राइट की इं दार्क में बिकॉम्स ल Sabbath काला पन कम गया यानि काला पन कम हो गया भाउंक में हो चूका तो इसका इंटेंस्टी बड़ी है इसका अग proceeding हो रहें ओ 2 lambda है या कितना 5 lambda by 2 या कितना 3 lambda इस तरह से आता है यह जो वैल्यू आपको दिख रहे हैं यह कौह से maximum के लिए होती है और यह सब किसके लिए होती है उसमें minimum के लिए अब यहीं से question आपका निकलेगा तो equation कर रहा है first minimum is observed at an angle of 30 first minimum यह first minimum है तो first minimum के लिए a sin 30 equal to lambda 30 का मतलब 1 by 2 तो a into 1 by 2 equal to lambda तो चाहूँ तो आप ऐसे कर सकते हो कि lambda equal to कितना है a by 2 यह आपन यह भी कर सकते हैं a equal to 2 lambda तो आप से पूछा है the first maximum is object at an angle of first maximum कहां पर आएगा फैस्ट maximum condition condition यह है तो इसको अपन ले लेते हैं यहाँ पर यह तो constant है यह हो गया आपका sin theta dash is equal to 3 lambda by 2 अब यह चुली है कितना है यह तो 2 lambda वह न कर दो इसको 2 lambda 2 lambda होते lambda से lambda cancel हो गया 3 को 2 को यह नहीं 4 हो गया तो अब देखो यहाँ sin theta dash equal to 3 by 4 तो theta dash equal to हो गया sin inverse 3 by 4 यह इसका अंसर बन जाएगा फिन ओन वीश कैनोट भी एक्षण बाइव यूजिंग हाइगन स्वेव थोरी हाइगन से इपन पॉलराइशन को नहीं इंट्रफेरेंस यह सा व्लॉग कर सकते हैं कि इन इफ इस सेटप इस इमस्ट इन लिक्विट दैन फिप्थ मैक्सिमा फिप्थ मैक्सिमा इस ऑप्टें एड़ पोजिशन ओफ फॉर्थ मिनिमा इन एर तो जो सेटप पूरा है ना उसको पहले तो कहां रख रहे हैं अपन माध्य में जैसे सेटप को ले जाएंगे तो लाइट की वेवलेंथ है वो चैन्ज हो जाएगी वागी सेटप वैसा ही है तो इफ इस सेटप इस इमस्ट इन लिक्विड दैन फिप्थ मैक्सिमा इस ऑप्टेंड एड़ पोजिशन तो पोजिशन इक्वल है पोजिशन में फिप्थ मैक्सिमा इस ऑप्टेंड जैसे अगर मैं इसको इस तरह से बता दूं सिंपल सी बात देखो मालों यह सेंट्रल है क्या है सेंट्रल तो आप देखो कि फिप्थ मैक्सिमा इस ऑप्टेंड फिप्थ मैक्सिमा इस फिप्थ मैक्सिमा इस फिप्थ मैक्सिमा एड़ पोजिशन ओफ फॉर्थ मिनिमा एक YDC एक्सपेरिमेंट दरवन डूबर नेम पर यह पाया जाते हैं जहां वाईओ में चोथी निम्निस बनती है अब पांच माँ वाईओ में तो कौन सी बनेती फॉर्थ मिनिमा फॉर्थ मिनिमा तो एर में Y फॉर्थ मिनिमा इस इकल टू वाई और यह है आपका फिप्थ मैक्सिमा दरवन में डूबर ने पर तो वाईओ में तो कौन सा फॉर्थ मिनिमा है और वो अब लिक्विड के अंदर क्या बन चुका है फिप्थ मैक्सिमा ऐसा हमको का जा रहे हैं और थर्ड और फिप्थ डिस्टेंस कितनी है यह है बीटा by 2 फिर यह बीटा टो बीटा थ्री बीटा 3.5 सेवन बाय नू बीटा तो यह हो गया डिस्टेंस आपका सेवन बाय टू बीटा बीटा है लेमडा इंट्वक्टेटल दी बाइ आफिश ot फिर यह कहां चले गे हम लोग 50 Maxima फिर्स्ट मैक्सिमा तो फिर्स्त मैक्सिमा सेकंड थार्र फोर फिर्ट प्रिस्टेंस की त्नी 5 बेटा होई है 5 बीटा फाइब पर बीटा है क्या क्या लेंडा इंटु लेंडा मीडियम का, तो लेंडा अपॉन इस तरह से तो यह लेंडा दीस, भी स्अदी एंसल हो गया, लेंडा को इससे उठा देता हूं, हमको निकालना है म्यू तो म्यू एक्चुलि कितना हो गया, म्यू को अपने यहां ले आते हैं, तो टेंट अपॉन सेवन, तो फौर्ट रहें आपस में क्रोस हैं इस थर्ड पॉलवर्ड इस इस तरह है सेकंड है वो कैसा इसके यह सेकंड थर्ड को हमने कैसा रखा इन दोनों के वीच में 45 डिगरी पर हिसे रख दिया है तो अब लाय्ट हम डाल रहें कौन सी यहां पर आई नौट इन्टन सिटी की कौन सी लायट है उन्पॉलवड फस निकलते इंटने सिटी कितनी आयोट बार 2 अब इससी जो इमेज लायट होगी उसकीalter कितनी होगी आयोट बार 2 into cos square cos 45 किता 1 upon root 2 2 का square किता 1 by 2 तो यह होगी आई-node by 4 अभी इस पर किरेगी उससे निकलेगी intensity तो आई-node by 4 into फिर इन दोनों में अंगल किता वोज फंत अले सी है तो फिर होगी आपका 1 by 2 तो यह intensity आपकी आई-node by 8 तो 15 पर अंसर 3rd next बढ़ते हैं आइना इनर्जी और फे हाइड्रोजन लाइक आएन ए इस ग्रेटर देन देट अप अनौदर हाइड्रोजन लाइक आएन बी हाइड्रोजन लाइडो आपके पास आएन है जिसमें से एकी जो एनर्जी है आइनाइजिंग वो बी से जाधा है आइनाइजिंग एनर्जी ओफ ए इस ग्रेटर देन आइनाइजिंग एनर्जी ओफ भी यह जाधा है यहीं से प्रसंद गौण पकड़ें आइनाजिंग एनर्जी का फिर्मला क्या होता है मैनस का 13 प्लस का 13.6 z square by n square 13.6 और यह आपका z square by n square 1st वर्बेट में पढ़ादो यह इसको पढ़ादो यह है a का और यहोग गया आपका b का इसका मतब निश्य तुरूब से जड़ एक का वेल्यू कैसा है, जड़ बी से ज़ादा है यह तो करोगे, तो अब जड़ का ओर्डर हमको मिल गया, तो यह करा है कि रेडियस कैसे होगी किसमें, ग्राउंड स्टेट में, एन इगुल टू बन के लिए, तो रेडियस का फिर्मला क्या होता है, आर पर पॉस्टल होता आपका, एन स्कार बाई जड़, जड़ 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 एक यह दिखाना, तो निश्य तुरूब से देखो, रेडिय यह रेडियस, स्पीड आप यह है, स्पीड और यह टोटल नजी और यह एंगुलर मॉमेंटम, तो सेकेंड यहां पर है स्पीड, स्पीड हम लोग करते हैं, वी पर पॉस्टल के ताँ जड़ बाई एन, तो जिसकी जड़ अधिक उसकी स्पीड अधिक होगी, इसका मतलब फिलोस्टी ओफ वी ए, इस मोर दें वी बी, यह तो ठीक है, तो आंसर इसका सिक्स्टिन का स्टू आ गया, तो ठीक है भी बाकियाब चेक करते रहे हैं, नेक्स्ट, थ्री फोटोंस कमिंग फ्रॉम एक्साइट अटोमिक हाइडरोजन सेंपल आर पिक्ड आप, तो देखो ऐसे फोटों में बिल रहे हैं, कैसे मिल सकते हैं, यह फोटों कैसे मिल सकते हो, तो यह in यह यहां पने पास एक अटम है वहां तक एक ऐक तक है वहां थे अगर आगए तो फोटो निंकल गए एक एक अटम से निकल सकता है यदि मालों दूसरा एक्टम कोई है वो यहां से एक्सेटड़ हो सिधा पर एक समय पर एक ही प्रोस्टिस होगी यानि अगर यहां तक एक्सेटड़ है तो उसको एक ही फोटो निकाल करके ग्राउंड सेट में आ जाना चाहिए था तो उसके लिए एक एक्टम चाहिए यहां स का एक्सेट था तो अनीगेंस का चैना तो ऐसा होसकता है या फिर यह कोई फोटोसे लेने के लिए और इसके दारेट हो कि सैपरेड़ यहां से यहां दो एटम यह महां लो एक लिए से इस सिदा हो गया हो गया तो आइदर टू इटम्स और थ्री इटम्स यह सकते हैं साथ दो सी भी पर पर सकते हैं और तीन भी हो सकते हैं तो अगला क्वश्चन है अपनी कोई फॉट न डाला उससे बार प्रंट एक एलेक्टान वोड टेंटें इसने फॉट न एब्सॉर्ब कर लिया तो पूछा कि यहां हो सकता है यहां फिर असी यह ओर दो ठीण यह 17 न को तुर अन को थ्री बामर की फस्ट की लेमड़ा वाट इस दे वेवलेंद ऑफ दे सेकंड लाइन सेकंड के आप से पूछिए बामर स्रीज है तो बामर में हम लोग कहते हैं कहां से भी कहां आते हैं कहीं से भी आते हैं सेकंड में तो दो केस इसमें दे रहे हैं बामर की फस्ट में तो तीन से दो और second line में 4 से 2 Z constant है तो formula हम लोग पढ़ते हैं तो 1 upon lambda एकुल टो कितना Z R Z square 1 upon lambda एकुल टो R Z square into 1 upon N1 square minus 1 upon N2 का square इसा constant ये lambda आपको याद करना है तो इसको वाद से करते हैं lambda d upon lambda is equal to lambda d वाली value यहाँ जिसमें electron कहां से कहां 4 से 2 के लिए तो 1 upon 4 minus 1 upon 16 lambda d upon ये lambda है और यहाँ है 3 से 2 1 upon 4 minus कितना 1 upon 9 तो इसका तो value कितना 36 9, 4, 5, 36 और इसको पर इसोल करते हैं तो महारे पास value कितनी है 16 तो 4, 4 minus 1, 3 3 बटा 16 करें इसको 16 तो value हमारे पास कितना 5 बटा 36 इंटू कितना 16 बटा 3 तो कुछ value आई क्या इसको उड़ाते हैं 4 से तो 4 से उड़ाते हैं तो कितना वाँ 5 और ये बा 9 25 बटा 27 25 बटा 27 कुछ गड़बड करी गया ये बार पुने चेक कर लेते हैं बामर के फस्ट की लेंड़ा है तो what is the wavelength of the second line second की कितनी होगी बामर लाइमन बामर कहीं से भी फस्ट में लाइमन कहीं से भी सेकंड बामर तो 3 से 2, 4 से 2 लेंड़ा 1 अपॉन लेंड़ा की value ये है तो लेंड़ा हमारे पास उल्टा आएगा न लेंड़ा में तो ये हुआ 4 से 2 2 का square 4 वन अपॉन ठीक है लेंड़ा कितना वाइसका 16 तो 4 का आपन डिवाइड करेंगे तो कितना 4 मैनिस 1 तीन बाटा 16 ठीक है इसमें हमारे पास कितना 36 9 मैनिस का 4 5 तो 5 बाटा 36 इंटू 3 बाटा 16 बाटा 3 तो आंसर कितना वाइस 19 में क्या कुछ गड़बड़ी होई क्या भी पास बाटा 36 तीन बाटा 16 तो मैने इसको काटा चार से डिवाड़ी करना चार आया नहीं तो 20 अपन 27 और इसको मल्टिप्लाइ करें तो 20 अपन 27 यहां पर कोई लाइट इंसिडेंट हो रही है और आप से पूछा कि होने पर इसकी इस फ्रंट साइड है इसका जो एरिया है उसको मल्टिप्लाइ करके इससे ग्याद कर लेंगे आपको पूछा क्या है कि इस पर कितना फोर्स लग रहा है कि प्रेशर फोर्स एक्स्परियंस तो फोर्स का फोर्मुला वैसे होता है intensity आई बाइ सी इनटू एरिया कौह सा जो effective एरिया तो आई बाइ सी इनटू इफ़ेक्टिव एरिया कितना है तो इसके सामनी एक इस ए तो यह बन गया एक रेक्टेंगल है इसकी next देखो question यह है कि an image of the sun is found by a lens of focal length 30 cm तो देखो ऐसा question है कि मान लो हमारे पास कोई एक lens जिसका focus length कितनी है 30 cm है an image of the sun is formed by a lens of focal length 30 cm on the metal surface of photoelectric cell and it produces current eye यहां मालो focus point यहां light हो रही है आपकी concentrate और आप नहीं रखा है photoelectric cell तो धरा कितनी current flow कर रही आई कर रही है अब आपने क्या क्या lens को replace कर दिया जिसकी focus 10 कितनी 15 cm है same diameter इसका आपर्चर सेम है आपर्चर सेम होने पी जितने photons इसने concentrate किया ना या focus किया है उनकी संख्या तो सेम रहेगी जब उनकी संख्या ही सेम रहेगी तो जो photon यहां पर गिरने वाले हैं उनकी संख्या बराबर हैं तो निकलने वाले electrons भी बराबर रहेंगे ऐसे में current आपकी उतनी रहेगी इस आप फोलूबिंग स्टैटमेंट इस नोट्रीव थे दी बर्गली वेव तो यह यह कर रहा है कि परत्तेक ओल एक पार्टिकल अलग होती है तो अलग होती है तो अलग होती है तो यह गलत हो गया तो यह सही होगा बाइस में कितना सेकेंड है इसमें सेकंड आंसर होगा ठीक है तो फास्ते पार्टिकल स्पीड अगर ज्यादा होगी तो यह से ज्काम होगा तू γलत कौन सा हो गया सेकंड तो फ्रिकवेंस इंटेंसी ऑप यह लाइट शोर्स आर बोथ डब गुड करण the frequency and intensity of a light source are both doubled consider the following statement the saturation photo current remains almost the same the maximum kinetic energy of the photo electrons is doubled so actually intensity of light अपन पढ़ते हैं वो है कितनी total energy of photon per unit area per second या n into e by 80 या i is equal to 1 upon 80 और ये है आपका number of photons n into e हो गया आपका h new अब देखो ये थोड़ा सा अजीब सा प्रशन है बड़ा अलग सा प्रशन है बड़ा शांदार सा प्रशन है बड़ा दिलदार सा प्रशन है और प्रशन क्या कर रहा है कि हमने intensity of frequency दोनों डबल कर दी दोनों प्रपोस्न है तो frequency की डबल करने से energy sorry intense double हो रही है अगर ऐसा होता है तो number of photons क्या रहे है constant और number of photons constant है तो saturation photo current क्या रहेगी almost same बिल्कुल ठीक है अब frequency डबल कर दीना और आप जानते हैं जब भी photo electric current में अब गिरने माले photon की जो frequency को डबल करते हैं तो के मैक्स है वो डबल से भी कुछ ज़दा बढ़ती है कि तो करता maximum of the photon is double no गलत है यह गलत है यह सही है तो तो तेज का अंसर क्या है फस्ट इस जो सेकंड इस फॉल्स तेज का second हाँ जी अब यह है कि let mu 1 be the frequency of the series limited by तो ऐसा रहे हो को फोटन यहां से और यहां से और यहां से ऐसा transition होता है तो mu 1 किसका है Lyman series तो Lyman कोंसी है यह first यह mu 1 mu 2 be the frequency of the first line of Lyman series frequency of the series limited of the Lyman limited of Lyman और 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 मतलब limited of line का मतलब हो गया यह infinite है यहां से इसका यह है frequency mu 1 कि और फर्स्ट लाइमन की है म्योटो कि और म्यू 3 be the frequency of series limited of the bomber bomber की limited यह यह है आपका म्यू 3 कि ऐसा को से बोला है इनिफिटी सेवन होने पर फर्स्ट फ्रिक्वेंसी बाया है लाइमन की limited है नि टर्मिनल फ्लस्ट वाली अब इनका पसे रिलेशन क्या है तो जो इसकी energy है वो इन दोनों के सम के बराबर है तो इसकी इनर्जी कितनी है एस अब इसकी अब इसकी अब इसकी अब इसका एक लिट्व और निकाला तो बन गया हीलियम प्लस वन और इसकी लिए अब इसका एक लिट्व और निकालना यह बन गया सिंगल इलेक्ट्रों सिस्टम इस पे बौर थोरी अपलाई हो जाएगी और इस से लिट्व निकालने के लिए कितनी चाहिए वह हम लोगों करनी है तो वह एनजी कितनी हैं कि इस वाले में वह है 13.6 और अब सुर्विट में है जैं हमारे पास कितना है दो तो चार तो तो तेरा पॉंट यह चार यह 59 .6 बार कितनी चाहिए आपका 54.4 पितना हो the stable nucleus that has a radius of 1.3 that of osmium 189 is a stable nucleus that has a radius 1 by 3 that of osmium is कोई ऐसा nucleus जिसकी इसकी comparable में कि तो हम यह जानते हैं कि radius पर पोस्ट लों क्या होता है एक पर 1 by 3 हमको एक निकालना है उसके तो एक को हम कैसे करते हैं एक पर पोस्ट नों R की पाउर क्या होगा 3 तो A days upon A is equal to हो गया देखो R days upon R इसकी पाउर कितना 3 R days upon R, R days कितना 1 by 3 है तो इसको R by 3 करूं तो 1 upon 3 की पाउर कितना 3 इसका मदद 1 upon 27 थी की पाउर 3, 3 की पाउर 3 अब इससे A days हमारे पास कितना वह ए पाउर 27 यानि 189 upon 27 जो इनीशिल था ना इसकी तुला में दूसरा जो निक्लियस जिसकी नुक्लियस रेडिस कितनी 1 by 3 टाइम सो यह है तो इसको इसको पर डिवाड करें कितना वहां सावत तो A days कितना साथ आने साथ किसमें है यह विज़ो फॉलोविंग इस रॉंग्स डिस्क्रिप्शन और बैंडिंग होती क्या है जब प्रोटॉंस और न्यूटॉंस आपस मिक्स होते हैं तो जो एनेज निकलती है और नुकलियस बनता है तो यह बैंडिंग निकल रही है इसको ब्रेक करना है वापस इससे अपने कॉश्टेंट निकलती है यहां तो इनेज निकल रही रिलीज़ और यह देनी पड़ती है तो जो गिवन एनेजी होगी वह भी बैंडिंग नेजी कहल आती है तो और यह जो नुकलियस आपका बन चुका है इसको कम्पलीटलि अपने बैस्ट वह करते हैं तो उककि रेस्ट Mast Energy and Rest-urous energy स्टों भी हम लोग करते 100 मास निटिफरेंस सी इन दोनुकी रिच्ट मास energy का difference प्याट कालाता है तो इतो फिलेब के क्सांट हो भी निकलते होभी है इटIt is the Sum of the rest mass energies of its nucleons minus the rest mass energy of the nucleus nucleons or nucleus उनका mass अपन गठा करकी गात कर तो बिलकुल ये भी ठीक है it is the sum of the kinetic energy of all the nucleons नो नो ये तीम सही है तो wrong description fourth आएगा an alpha particle is bombarded on N14 N14 तो 7 N14 इस पर पन ने करा बंबाड कितना 2HE4 और इस से बना क्या oxygen 8 O 17 प्लस 14 O4 कितना अठा रहा तो 1H1 7 और दो 8 और एक नो 1H1 proton ये free neutron decays into proton and electron free neutron 0 N1 बन गया 1P1 आप balance करना न तो 0 और ये 1 तो minus का 1 E0 प्लस ये है कौन ये आपका है beta minus particle electron beta minus के साथ हमें सा निकलता है कौन सा anti-neutino तो साथ में कौन निकलेगा anti-neutino 29 में a second ये सर इन ये उरनियम निरेक्टर वोज thermal power is this ये power दे रखी है number of neutrons liberated each nucleon splitting is 2.5 each splitting is assumed to be released an energy of this the number of neutrons generated per unit time is हमको पूछा है हर एक के तूटे से 2.5 neutrons निकलते हैं तो number of neutrons generated per unit time is देखो जितने nucleus टूटते हैं पहले वो निकल लाते हैं तो power p equal to है क्या वो है total energy upon time तो इसको हम लोग ऐसे कहाँ देंगा number of nucleons ये n into e nucleus जिते टूटेंगे into e e है एक के टूटने से निकलने वाली energy जो हमारे पास sample होता है उसमें मालो एम ग्राम को सेंपर उसका मास किता है atomic मालो एम नॉट तो इससे पन ये power p equal to लिख देता हूं एन एन कितना हुआ एवगरडर नमबर स्वारी एन हमारे पास number of nucleons sorry again I am sorry p equal to n upon t total time इसकी पावरा जाएगी जिसमें से n यहाँ पे है जो sample हो उसमें कितने nucleus है ठीक है तो nucleus है कि जितने atom उतने nucleus होंगे जितने atoms उतने nucleus number of atoms निकालते हैं तो यह हम निकालते है mole concept से तो mole concept से amount of mass upon इसका molecule weight into एवगरडर नमबर into कितना e by t clear पर इसमें यह बात तो पुछी नहीं न अपने को तो यह पता करना है कि यह n जो है न यह n, n हुआ कितना p into t by e yes तो यह number of total nucleus है p हमको देरेख़ा, t हमको देरेख़ा है कैसा per time per second, per second ले लेंगे p देरेख़ा हमारे पास कितना 100 megawatt तो actually यह बन गया आपका p तो कितना है 100 megawatt 10 की पौर 8 t हो गया 1 यह हमारे पास कितना 200 meg electron volt है 200 meg electron volt यानि 1.6 into 10 की पौर मैनस का 13 तो इसको solve करें तो यह हो गया 32 200 हटा दो इसको तो कितना 11 इसको ले जाते हैं ओपर तो 8 और 11 कितना हो जाएगा 8 और 11, 21 तो एक बटा 3.2 into कितना 10 की पौर 21 और इसको अपन मल्टिप्लाइ करते हैं 2.5 से क्योंकि एक न्यूकलिस की टूटे से इतने न्यूट्रोन निकल रहे हैं तो हमको निकालना टोटल न्यूट्रोन कितना निकलेंगे तो यह अप्रोक्स कितना हो जाएगा 25 अपन 32 into 10 की पौर 21 20 की संख्या में तो अगर मैं इसको 5 से गुना करता हूँ तो पास तोनी 10 पास ती 15 16 तो एक सो पत्चीस अपौन कितना 16 into 10 की पौर 21 ग्यारा और ये एक अटा दूनों 20 एक सो पत्चीस नंबर ओफ नियूट्रोन्स तो इस कॉशन में आपका 30 में जो आंसर अपन देखिए हैं तो आंसर इसका आ रहा है 4 नंबर तो कुछ हलका फुलका घहीं गड़बड हमने किया वो देखते हैं मेगा तो 6 और 2 8 ये तो ठीक है 10 की पौर 8 टाइम कितना है 1 सेकेंड ये 200 था ना 200 मेगा इलेक्टोन वोल्ड 200 इंटू 1.6 10 की पौर मैनस का 19 6 हो गया गाम तो 13 हो गया 200 मैनस का 11 और 11 और 8 अच्छो हो हो ये है 19 19 से एक कम कर देंगे ना 160 हैगा तो ये हो गया 18 बिलकुल ठीक है 135 एपौन एक मैने पौर गठा दी इसकी 19 से एठार होगी तो ये आपका सही से आनसर आजाएगा बढ़ते आगे तो डिफ्ट करण्ट इन ए पी एंट जंक्शन इस तो पी एंट जंक्शन होता है तो डिफ्ट करण्ट हमेशा फ्लो करती कि इसमें इसमें रिवर्स बांट हम लोग कैसे करते हैं इसको जोडते हैं इस तरह से तो यहां से चलेगे इसमें और यह एंट भाग तो एंसे बिकी तरफ लोग करेगे एंसे बिकी तरफ न साइट टू झाट Do table for system of 4 NAND gate I saw in the figure is तो देखो इसमें actually है क्या यह हमारे पास A तो यहां से A चला गया और यहां पर भी A आ गया यहां से B चला गया और यह B आ गया यह आपका NAND gate A और B यहां पर दोनों पहले हो गया multiply तो A B और यह हो गया A B का बार, इसको मिल रहा है, इसको मिल रहा है, दोनों आपस में होगे multiply, तो a into क्या हुआ, a into a b का बार, उसका double बार, यहां हो गया b dot, यह आगया हमारे पास, फिर a b का बार का double बार, फिर दोनों आपस में क्या हो रहे है, multiply फिर इसका note हो रहा है, तो y जो हमको मिल रहा है, यह क्या है a dot a b का भार का डबल बार यह अलग से है सब इसको पहले इसमें इन्पूट करेंगे और इसके साथ कौन रहा है b dot a b का भार का फिर भार यह दोनों इन्पूट गए और इस सब का फिर भार यह इसका boolean expression बन गया इस boolean expression के बनने के परशाथ अब हम लोग क्या करते हैं कि A और B के value हम उदे रखे हैं तो जैसे इस table है ना उसमें A और B के value put करके अब इसमें क्या है यह लेंदी रहेगा तो आप इसको A और B को put करके आप जैसे A की और B की value है ना जिरो बन यहाँ जिरो एको जिरो रखा जिरो रखते ही value ऐसे निकाल निकाल कर यह value इसकी company निकाल लो फिर इसको solve गड़ दो और ऐसे करने पर इसका answer 32 का वो आपका आजाएगा फरस्ट यह आप लोग कर लेंगे थोड़ा लेंदी है कैसे करना बददता हूँ टेबल है न यह जिरो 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 पहले A और B को रखा जिरो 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 पिर खा जिरो बन और ऐसे चेक करोगे तो इसका final answer आजएगा Y के 4 option आएगे उसको match करेंगा answer आपका बन जाएगा यह भी ऐसे देखो यहां हमारे पास है क्या कि Y equal to है A dot B bar plus कौन सा A B bar dot Y is equal to A dot B bar plus यह है B dot A bar पुर हमको बोला कि A equal to 1 है और B equal to 1 है तो वही कितना हैगा तो वह लिपूट करतो बस A कितना है 1 1 in 2 B कितना था हमारे पास तो A हमारे पास कितना है 1 और B भी 1 ही है तो 1 का बार plus B हमारे पास क्या था 1 dot 1 का बार तो यह हुआ क्या साहाब तो 1 into 0 हो गया यह भी 0 तो 0 आंसर आ गया 0 plus 0 0 तो आंसर क्या रहा है फस 33 में 1 ठीक है और यह solar cell के लिए होता है graph simple जानते हो आप open circuit का voltage है इसका solar circuit का solar cell graph होता है basic होता है इन्हें NPN transistor current गैनिस common ammeter configuration is 19 इसका common ammeter का यह यह बीटा 19 आपको पुछा है उसका common base का alpha alpha equal to है क्या बीटा upon 1 plus beta तो 19 upon कितना 19 plus कितना 20 इसको 5 से multiply 5 से तो डिवाइड तो निसे कितना हूंगा 100 99 इंटो 5 कितना हूंगा 45 यह नहीं 45 और 9 95.100 कितना 0.95 यह अंसर नेस्ट एको साब तो क्रिटिकल अंगल for water with respect to air is theta जैसे यह मानलो water है यह मानलो air क्रिटिकल अंगल यह theta अंगल अंगल एंगल एंगुलर रेंज इन विस्ट है जस्ट फिस जस्ट विलो दर सर्फेस ऑबाटर कैन सी अब्जेक्ट आउटसाइड तो जो फिस होती है न फिस यहां होती है तो उसको देखना हो तो अपनी जो गर्दन है वो उसको यहां और यहां रखे ऐसे गर्दन को गुमाये ऐसे न एंगल से तो टॉर्च होती है यहां से यहां जाए और फिस देखे है न यहां से तो जैसे यह कंडिशन आपके उस तरह से लेमडा यहां से जो यह लेमडा है थेटा जो है वो गिवन था उसे कम हो जाए तो इस तरह पी थेटा है इस तरह तो कुल कितना वह यह हो गया आपका स्वारी टो थेटा जो कौन के मिरर बनाता है इमेजेज रियल आपजेक्ट से वह कैसी बनती है आप इसको बस मालों यह इसका सी है और यह एफ है जब इसको और पास लाते हैं इमेज बनती है एफ से लेकर के इस तरह उस सारी इमेज कैसी बनती है रियल इमेज बनती है यहां यह चोटी इमेज है बराबरा कार की बड़ी इमेज होती है जब एफ से इसको और पास लाते हैं इमेज बनती है इस तरह यहां से होते पास आती हैं सारी कैसी है वर्चुल इमेज है बड़ रियल जो इमेज बन रही है पोल और फोकस के नहीं हिसाब यह सारी कहां एफ और इंफ्रेटिक बनती है तो यह आपका रॉंग अन ऑब्जेक्ट प्लेस एडिस्टेंस इकुल तो दो फोकर लेंथ औप दे कॉन वेक्स मिरर यह साब कॉन वेक्स ठीक है कहां पर रखा है फोकस लेंथ पर फोकस लेंथ इस तरफ है और आपने यहां रखा है तो यू तो इसका है माइनस का 20 और इसकी एफ कितनी है वो है प्लस का 20 और आप्जेस प्लस का 20 और आपको दे रखा है यू कितना माइनस का 20 इसक्टेंस की जो डिस्टेंस कितनी होगी भी यू इंटो एफ अपोन कितना यू minus F mirror का है न तो minus आजाएगा value put कर लेते हैं तो ये हो गया U हमारे पास कितना है minus का 20 into 20 upon U minus का 20 F कितना है plus का 20 तो उपर है minus का 400 और निचे है minus का 40 तो minus से minus 10 हो गया 10 cm diffraction and interference of light suggest nature of light is electromagnetic wave nature of light वीवरतन और जो वेतिगर्ण होते हैं वो क्या बताते हैं प्रकास की तरंग प्रकरती को बताते हैं अच्छा इसमें क्या है कि जिसे मालो ये कोई unpolarized ये मालो polarized है first second जो है वो इससे 60 degree पर रखा हुआ है आपने डाल दिया light आई नोट intensity का तो फर्स से निकले तीवरता कितनी हुए आई नोट बाइटू जब इस पर इंस्टेंट तो मैलेस के लोग से अपन देखें तो यहां से यहां इंटनी कितनी तो बदल रही है तो आई नोट बाइटू उसके बाद one by four times one by four times फिर अगली एक दो तीन फिर यह फिर कितना यह इस तरह से व्यव तो यह है कितना सोला इंटू सोला दो सोला और सोला इंटू दो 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 सो चपन का डबल कितना पांस सो बारह तो यह वन अपोन पांस वराइट हो जायेगी और इन अप्लाइड इन एक्सपरिमेंट और फोटो लेक्टिक करेंट नो फोटो इस आप पर इसको आपने नेगेटिव वल्टेज पर इतना कर दिया मैनस भी नौट पर इलेक्ट्रों सब यहां पहुंच ना स्टॉप होजाएंगे पर emission stop नहीं होगा इलेक्ट्रों आपने यहां photon डाल रही हो इलेक्ट्रों से इमिट हो रहे हैं पर वापस वह एब्जोर्ब और आस्टाट हो जाएंगे ऐसा नहीं कि यहां पर emission stop हो गया तो the emission of photon stop नो गलत है दप फोटो एलेक्ट्रों फोटो एलेक्ट्रों आर इमिटेड ब बनता है पहले वोल्टेश कुछ नहीं है तो धरा कम कुछ फ्लो करती है चुट के मैक्सिमम फिर प्लस बढ़ाते है अपन तो करन बढ़ती है नेगेटिव में करन कितनी जूरो होती है आपका मैनस का भी नौट होता है स्टोपिं पोटेंशिल लेट पी एंड डिनोर दे ल फॉथ एर इंक्रीज फ्यूजन रिक्टर इस पॉसिवल एट हाई टेमपरेचर फ्यूजन में क्या नुकलियोंस को अपन कंबाइन करके एक बड़ा नुकलियोंस बनाते हैं और वो दोनों होते हैं पॉजिव चार्ज के पॉजिव चार्ज के उनको पास लेके आना है तो रिपल करना है तो उनका इतना टेम प्रिच ज्यादा घड़ने जैसे कि उनकी काइनेटिक बढ़ जाए कि वह आपस रिफ्यूज हो जाए तो उनको काइनेटिक बढ़ानी पड़ती है जो ताप से पॉसिवल है तो काइनेट एनजी इस हाई एनफ टू और कम रिपल सम तरो हां जी नेक्ट कीशन देखते है जिए इन इंसलोटरोες और टो सीबीज कंडक्टुंट्र्शन बेन एंड वीबी चक्ञ कि इसे तो आप जानते होगी इसमें कि जो इंसलेटल होता है उसमें यह जो CB होता है पूरा खाली होता है VB के अंदर प्रोड़ा खाली भी होता है mostly partially empty होता है पर यह completely खानी होना चाहिए अललो होता है तो उसमें यह कई में पूरा भरा भी होता है कई में कुछ partially filled भी होता है यहां पूछा है कि the diode which are forward wise forward में forward में क्या P होना चाहिए high voltage भी है इसका P part यह N part P होना चाहिए 10, 5 P N से high voltage पे ठीक है यह इसका P part minus 10 पे 0 पे 9 यह P part minus 5 पे minus 2 बड़ा ठीक है यह भी से यह C भी ठीक है P है 0 पे यह है 0, 5, 9 तो A और C A और C the electron density of intrinsic semiconductor तो आप जानते हैं इसमें जो mass section low होता है उसके according N I का square equal to क्या होता है N E into NH तो यह दिरखा है कि intensity कितनी है 16, 10 की पाउर 16, 10 की पाउर 32 खर दूँ और फिर यह electron density 10 की पाउर 14 होगे 10 की पाउर 14 तो NS कितनी होगी तो 18 जोड़ों करते हो जागे The electron conductivity of a semiconductor increases when electron radiation of मालोब मने पास एक semiconductor है यह CB होता है यह B भी होता है आप डालते हैं इसे photon तो bond यहां तोड़ते हैं और electron यहां से यहां पहुंचते हैं जिसे यहां बनता होल यहां बनता है electron पर उसके लिए जो light अपन डालते हैं वो इसके band gap से बड़ी होने चाहिए बेंड गेव से बड़ी होने के लिए जो energy अपन चाहिए वह रगार कितना अपने lambda डाल दिया तो यह कितना होता है 12400 अपन कितना यह nanometer में विदूल अंग्स्ट्रों में पी यह कोई सा और गेट और से बन गया नोर तो यहां तक आपका है प्लस बी हो गया ए प्लस बी का बार यहां नोकीट का बार का डबल बार यह ब्लस जो में इन्पुट और डीट में तो ए प्लस बी का बार और plus नोर नंधू सौरी नौर गेट तो इसे की साथ आज की सवागोरत में समाप करते हैं आपका बहुत बहुत धन्यबाद Thank you so much